नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज लॉन्चर पर। मैं हूं नीलू व्यास। आज mohan bhagwat ने एक बार फिर से मोदी जी के ऊपर प्रहार किया है। उन्होंने मोदी जी का नाम नहीं लिया, लेकिन जमकर मोदी की ट्रोलिंग की है। ट्रोलिंग शब्द मैं इसलिए इस्तेमाल कर रही हूं क्योंकि झारखंड के एक समारोह में वो बात कर रहे थे और उन्होंने एक ऐसा मिसाइल दागा है जिसको लेकर कांग्रेस ने भी चुटकी ले ली। उन्होंने जो अविनाशी प्रधानमंत्री हैं उनके लिए कहा कि मनुष्य अपने आप को अलौकिक ता-, ताकतों वाला बताता है, सुपरमैन की उन्होंने बात की, उन्होंने देवता शब्द इस्तेमाल किया और वो मनुष्य के रेफरेंस में बोल रहे थे। और जाहिर सी बात है कि उन्होंने मोदी जी का नाम नहीं लिया, लेकिन वो मोदी जी पर कटाक्ष पे कटाक्ष कर रहे थे और मोदी जी या फिर नड्डा जी या फिर अमित शाह जी उसको चाह कर भी डिफेंड नहीं कर सकते, क्योंकि ये बात mohan bhagwat यानी कि आरएसएस चीफ की तरफ से नजर आई है। और इसके पहले भी आपने देखा होगा mohan bhagwat ने ये इशारों इशारों में बात कहा था कि जो, अ, मोदी जी का अहंकार है वो शायद पार्टी को ले डूबा है। उसके बाद ऑर्गेनाइजर जो मैगजीन थी उसमें भी ये कहा गया कि जो ओवर कॉन्फिडेंस है वो इस वजह से बीजेपी का इस तरीके से हश्र हुआ। तो आज फिर से एक बार इस बात का कहना कि मनुष्य, सुपरमैन, देवता, विश्वदूत, ये सारी चीजों का आज उन्होंने उल्लेख किया है। मैं चाहती हूं कि आप वो बाइट mohan bhagwat की सुनिए और उसके बाद फिर हम चर्चा अपने मेहमान से आगे शुरू करेंगे। आइए सुनते हैं क्या कहा mohan bhagwat ने। जी,
कोई होते अति मानव, सुपरमैन कहते, सुपरमैन फिल्में वगैरह निकलती उसमें दिखाते हैं कि अलौकिक शक्तियां जिनके पास होती, तो फिर मनुष्य तो अलौकिक बनना चाहता है, सुपरमैन बनना चाहता है, अति मानव बनना चाहता है, लेकिन वहां रुकता नहीं, उसको लगता है कि देव बनना चाहिए, तो वो देवता बनना चाहता है। लेकिन देवता कहते कि हमसे तो भगवान बड़ा है, वो भगवान बनना चाहता है। और भगवान कहता है कि मैं तो विश्वरूप हूं, अभी तो आपको एक रूप में दिख रहा हूं, लेकिन मेरा जो सारे विश्व में व्याप्त ऐसा बिना आकार का रूप है वो असली मैं। वो वहां भी कुछ है क्या रुकने की जगह, कि वहां से भी आगे कुछ है, ये कोई जानता नहीं है, ऐसे कह नहीं सकता।
तो आपने सुना कि RSS chief mohan bhagwat ने क्या कहा। मोदी जी का नाम नहीं लिया, लेकिन एक ऐसे मनुष्य की उन्होंने का उल्लेख किया जो कभी अपने आप को महामानव बताता है, अति मानव बताता है, देवता, तमाम उन शब्दों का उन्होंने इस्तेमाल किया जिसका मोदी जी ने अपने चुनावी अभियान के दौरान उन्होंने अपने इंटरव्यूज में कई बार उसका उल्लेख किया है। जो नॉन बायोलॉजिकल पीएम की बात बार बार कही जाती है, उसको लेकर आज जयराम रमेश ने एक ट्वीट भी किया और उस ट्वीट में ये कहा उन्होंने कि mohan bhagwat ने आज एक ऐसी अग्नि मिसाइल छोड़ी है जो कि जाकर सीधा सात कल लोक कल्याण मार्ग यानी कि जो दिल्ली में जो पीएम आवास है उस पर जाकर लगा है। आज इसी पर हम चर्चा करते हैं कि क्या mohan bhagwat ने आज मोदी जी की ट्रोलिंग की और अगर ट्रोलिंग की तो उससे उनको क्या हासिल हुआ, उन्होंने किस मकसद से किया और वो क्या संदेश दे रहे हैं, इसी पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ दीपक कबीर जो कि जाने माने पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, वो इस समय हमारे साथ जुड़ रहे हैं। दीपक, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और ये जो बयान है mohan bhagwat का, ये आप इसको किस तरीके से देखते हैं? इन्होंने इस तरीके का बयान आज वो क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं अपने इस बयान में? जी दीपक।
इस बयान को नरेंद्र मोदी के बयान की रोशनी में देखा जा सकता है। अदरवाइज तो ये बहुत नॉर्मल सी बात है जिसमें सभी लोग आ, मतलब क्या है कि मनुष्य से मनुष्येतर बनने की जो प्रक्रिया है, ह्यूमन से सुपर ह्यूमन, सुपर ह्यूमन से सुपर नेचुरल ह्यूमन, उससे और ऊपर फिर देवता बनने का, फिर देवता से ईश्वर बनने की जो प्रक्रिया है उसके बारे में mohan bhagwat कह रहे थे। किसी और टाइम आप सुनते तो ये नॉर्मल लगता, लेकिन जिस समय भारतीय जनता पार्टी में जंग छिड़ी हो, जिस समय RSS योगी के साथ खड़ा हो, नरेंद्र मोदी और शाह एक तरफ खड़े हों, जिस समय नरेंद्र मोदी अपने कई इंटरव्यूज में, एक नहीं कई इंटरव्यूज में अलग-अलग लोगों को ये दावा करने की कोशिश करते रहे हैं कि वो कोई दैवी शक्तियों से लैस हैं, वो अलौकिक हैं, वो इस लोक के हैं ही नहीं, उनको परमात्मा सीधे मैसेज करता है, वो पैगंबर बन चुके हैं और इसलिए उनके किए गए कामों में कुछ छुपा होता है, वो सही होते हैं। ये चुनाव हारने के पहले की बातें हैं, उसके बाद तो बेचारे जय श्री राम भी नहीं बोल रहे हैं वो। लेकिन जो है तो ऐसी रोशनी में जब आप देखते हैं mohan bhagwat का बयान, तो आपको इस देश और कहें दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के भीतर चल रहे घमासान का पता चलता है कि लोग जिसे सुपर ह्यूमन बनाने लगे थे उसको कितना हल्के में अब लेने लगे। RSS के सुप्रीमो या जो लोग जिस तरीके से तंज करते हैं वो ले रहे हैं, और ये तो ओपनली बयान में कह देते हैं इशारे इशारे में। जरा सोचिए कभी चाय पे ये चार लोग बैठते होंगे तो कैसे खिल्ली उड़ाते होंगे मोदी जी की, कि भाई वो तो देवता हैं, दूरी से रहना। तो हम, मुझे लगता है कि एक प्रधानमंत्री के रूप में इससे ज्यादा असफलता क्या होगी कि उनके अपने कुनबे के लोग उन्हें गंभीरता से नहीं ले रहे हैं, बाकी देश तो छोड़िए। और mohan bhagwat का ये कहना या mohan bhagwat जैसे लोगों का जिस कद के लोग हैं, वो इस बात को दिखाता है कि इस पार्टी के अंदर सब कुछ ठीक नहीं है और तलवारें खिंची हुई। अब जब पार्टियां अपने ही लोगों से मोर्चे में लग जाती हैं तो वो देश का और जनता का क्या कल्याण करेंगी, ये तो बहुत जाहिर सी बात है। आप देख ही रहे हैं आज गोंडा के पास फिर ट्रेन पलट गई है, तो आत्महत्याएँ हो रही हैं, कभी ट्रेनें पलट रही हैं, कभी बरसात से तबाहियाँ हो रही हैं, ये सब एक एडमिनिस्ट्रेशन का जिम्मा होता है। एडमिनिस्ट्रेशन तब चलता है जब प्रॉपरली मंत्रालय काम करते हैं, मंत्रालय तब चलते हैं जब पॉलिटिकल पार्टीज़ एक ढंग से काम कर रही होती हैं। तो जब यही सब में फंसे रहेंगे तो देश का क्या होगा? तो कुल मिला के यही कहेंगे, पर फ़िलहाल नरेंद्र मोदी भी सुनने पहुंचेगा उन तक ही, बहुत लोग पहुंचाएँगे और वो जवाब भी देंगे इसका अपने तरीके से देंगे। पर नरेंद्र मोदी इस समय बड़े दिलचस्प जगह पे पहुँच गए हैं जहाँ उनकी अपनी पार्टी आ, मतलब अपने संगठन RSS के हेड भी उनसे तफरी ले रहे हैं और हिंदू धर्म के शंकराचार्य भी उन पे तंज कर रहे हैं।
हम्म।
तो आखिरी है और तीसरे उनके सबसे अनन्य दोस्त जो थे, दो अडानी और अंबानी, उसमें अंबानी अपनी शादी में उन सबको बुला रहे हैं जिसको देशद्रोही कहा जाता था।
हम्म।
तो उनकी समझ ही में नहीं आ रहा कि किस दिशा में चला जाए। फ़िलहाल तो यही देख रहे हैं।
नहीं, लेकिन हाँ, एक चीज और भी है कि इस समय जो भी हालात हैं बीजेपी के अंदर, वो किसी से छुपे नहीं है कि तलवारें खिंची हुई हैं, इनफाइटिंग है, फैक्शनलिज्म दिख रहा है, ग्रुपिज्म दिख रहा है।
हाँ।
लेकिन एक ऐसे समय में RSS का इंटरवीन करना, RSS का इस तरीके से संदेश देना, क्या इस बात का भी प्रमाण है या सबूत है, आप कुछ भी कह लीजिए, कि अब RSS दखलंदाजी करना चाह रहा है, क्योंकि चीजें हाथ से निकलती हुई नजर आ रही हैं बीजेपी के और मोदी और शाह के कंट्रोल में नहीं है, तो क्या आज एक तरीके से mohan bhagwat अपने हाथ में कमान लेना चाहते हैं?
देखिए, RSS शुरू से दखलंदाजी करना चाहता था। RSS जैसा नकली संगठन कोई नहीं रहा। एक झूठा फरेबी संगठन जिसने अपने आप को सांस्कृतिक कहने का मुलम्मा चढ़ा रखा है, जबकि वो सर से पांव तक पॉलिटिकल है। सर से पांव तक वो इस देश में कैसी सरकार बने, कैसा सिस्टम बने, इसके लिए रहता है, लेकिन अपने आप को सांस्कृतिक कहता है। इससे बड़ा झूठ क्या होगा? वो इस देश की पॉलिटिक्स में नफरत से लेकर हर चीज को पैदा करता रहा है। झूठ का सबसे बड़ी फैक्ट्री रहा है RSS. RSS अंग्रेजों का मुखबिर रहा है। RSS ने, RSS का नाम है जिसने इस देश की सबसे पहली और दुर्दांत हत्या करी थी। एक सांस्कृतिक संगठन ये काम नहीं करता है। तो RSS शुरू से ही भारत के लिए एक फासिस्ट संगठन रहा है। RSS एक सांस्कृतिक संगठन पर प्रतिबंध क्यों लगाया जाएगा? और प्रतिबंध वो आदमी लगाता है जिसकी विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति कहने का दावा करके नरेंद्र मोदी स्थापित करते हैं। वल्लभ, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने प्रतिबंध लगाया था RSS पे। क्यों लगाया था प्रतिबंध? इसीलिए लगाया था ना क्योंकि ये बहुत खतरनाक संगठन है। इसका नाम गांधी की हत्या में है, इसका नाम सारे कांडों में जुड़ा हुआ है। तो RSS बहुत ही शूट, बहुत ही खतरनाक संगठन रहा है। ये नौजवानों को बरगलाता है। कई बार तो मैंने सुना है कि समझदार लोग अपने घरों में इनके लोगों को आने नहीं देते थे।
क्योंकि ये मीठी मीठी बातों से फंसाते थे, उसके बहुत धीरा जहर पैदा करते हैं, बहुत धीरा जहर। खेल खेल में हिंदू मुसलमान की नफरत पैदा करना, खेल खेल में गांधी और नेहरू के खिलाफ, खेल खेल में कम्युनिस्टों के खिलाफ, सुभाष चंद्र बोस के खिलाफ, इन सब के खिलाफ। तो RSS औरतों के खिलाफ, दलितों के खिलाफ, पिछड़ों के खिलाफ। तो RSS तो बहुत ही आ, मतलब भारत का जो फासिस्ट संगठन हो सकता है वो RSS है। लेकिन RSS प्रतिबंधों से उभरा डरपोक संगठन है। कोई संगठन होता है, हम ठीक है, हम आपके खिलाफ है तो लड़ेंगे। संगठन भगत सिंह का भी था, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन, खुलेआम वो लड़ा, फांसी चढ़ा, अदालतों की कार्रवाइयां में गई, माफी तो नहीं मांगी। ये RSS जो इंदिरा गांधी को कांग्रेस को कोसता है, जब इंदिरा गांधी ने जो है इमरजेंसी लगाई थी तो माफिया लिख रहा था, उनकी शान में कसीदे लिख रहा था, उसको अनुशासन पर्व बता रहा था ये RSS. तो इस RSS की तो कोई जमीर ही नहीं है, ये पूरी तरीके से पॉलिटिकल है। लेकिन चूंकि RSS के अंदर के जो भी लोग ज्यादा एक्टिव होते थे वो खुद डायरेक्ट पॉलिटिकल पार्टी में आ जाते थे। ये RSS है जो अपने यहाँ के लोगों की हत्याओं की पर राजनीति करी, उनकी जांच नहीं करी, जिसके ऊपर आरोप लगते हैं कि एक नेता ने दूसरे नेता को मरवा दिया। ये RSS है जिसने अपने कई संगठनों के फाउंडर बलराज मधोक को किनारे पे डाल दिया। तो ऐसा नहीं है, और मतलब बलराज मधोक बड़े नेता थे, लेकिन इस RSS के वो सारे लोग जो राजनीति के प्रति बहुत ज्यादा महत्वाकांक्षी होते थे, वो भारतीय जनता पार्टी या इसके पहले जो जनता पार्टी है उसके पहले भारतीय जनसंघ में रहते थे। लेकिन जब अब राजनीति जिस तरीके से ग्लोबल हुई है, जिस तरीके से उसका हुए आप राजनीति कर सकते हैं, आप आप बहुत सामान्य तरीके से रह लेते हैं, तो चल जाता था दोनों चीजें।
जी दीपक।
अब जो राजनीति में शानो शौकत है, जब आपके RSS का एक आदमी प्रधानमंत्री बनने के बाद 8000 करोड़ के प्लेन में चलता है, आप देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कि अमित शाह की शानो शौकत क्या है, उनका लड़का बिना क्रिकेट का बैट पकड़े जो है बीसीसीआई का चेयरपर्सन हो जाता है। जब आप देख रहे हैं कि मामूली मामूली लोगों के क्या ऐश हुए जा रहे हैं, तो RSS के लोगों को लगने लगा है। जब आपने ये ऐशो आराम देखने लगे, पहले की राजनीति 20 साल 25 साल पहले की ऐसे नहीं होती थी, लेकिन अब की राजनीति में जब कॉर्पोरेट का पैसा आया है और कॉर्पोरेट के पैसे से भारतीय जनता पार्टी राजनीति करने लगी है, तो उसकी चमक धमक RSS के पीछे के लोगों को चौंका रही है। उनके अंदर भी ये लालच पैदा कर रही, जब वो कर सकते तो हम क्यों नहीं कर सकते, पावर हमें भी चाहिए, ग्लैमर हमें भी चाहिए। और उस पावर और ग्लैमर को भारतीय जनता पार्टी के RSS मूल के नेता, जिनका काम था कि भागीदारी देना, सम्मान देना, जब वो हाशिए पे छोड़ने लगे कि तुम किनारे जाओ, तो उसको बिदकना स्वाभाविक है, वो mohan bhagwat के अंदर हो।
लेकिन नहीं, जो जब से ये बयान mohan bhagwat का सामने आया है, कई लोग इस बात को कह रहे हैं कि अब ये धीरे-धीरे mohan bhagwat इस बात का संकेत दे रहे हैं कि अब वो Modi को हटाना चाहते हैं और RSS की फर्स्ट प्रेफर्ड चॉइस Modi नहीं है।
जी।
क्या वो इस बात को लेकर अब संकेत दे रहे हैं? और कई लोग इसको लेकर बात कर रहे हैं।
बिल्कुल साफ है, बिल्कुल साफ है।
जी।
उनको लगा, एक तो देखिए उनकी भी Modi का एरोगेंस उनको ले डूबा है, दूसरी बात Modi का जो पूरे देश के अंदर जो स्ट्रक्चर पैदा किया है, जिससे उनको लगा है कि RSS बहुत पीछे चला गया। RSS की जो पॉलिसी है बहुत धूर्तता वाली है। Modi ने जिस तरीके से एरोगेंस के तरीके से और जिस वायलेंट तरीके से पॉलिटिक्स करी है, विंडिक्टिव पॉलिटिक्स करी है, वो RSS को कपा दे रही है। सरकारें हमेशा के लिए नहीं आती है। वो RSS जो इंदिरा गांधी के समय में माफिया मांगता है, उस RSS को ये डर नहीं है कि अभी भारतीय जनता पार्टी की सरकार चली जाएगी तब RSS का क्या हाल होगा। RSS के लोगों ने जो किया है, या RSS के नाम पे हुआ, क्या वो रिवेंजफुल पॉलिटिक्स अगर मैं बदल गया तो क्या होगा? तो RSS एक डरपोक संगठन की है और इसलिए वो Modi की पॉलिटिक्स को पसंद नहीं कर रहा था। वो जिस तरीके से बोलते ज्यादा थे, करते कम थे। दूसरी बात है, Modi का एरोगेंस खत्म होता दिख रहा है, घमंड टूट चुका है, सत्ता हाथ से फिसल रही है। ऐसे में RSS को लग रहा है अगर उसने तुरंत Modi से पीछा नहीं छुटाया तो Modi का जो खामियाजा है, जो आंच है, वो RSS तक आएगी, वो mohan bhagwat सहित तमाम पर आएगी। और इसलिए RSS अपना स्टैंड ले रहा है कि हम दूर हैं, जो किया धरा Modi का किया धरा, हम दूर हैं। और ऐसे में RSS Modi के काउंटर पार्ट के साथ खड़ा होता दिखना चाहता, क्योंकि RSS ने भांप लिया है कि सत्ताएं जा रही हैं और ऐसे में फिर से कल्चर वाला, संस्कृति वाला, सांस्कृतिक मुलम्मा ओढ़ लो, तो वो शुरू कर, कर दिया है। और कुछ व्यक्तिगत खुन्नस भी है। mohan bhagwat जितना हाशिए पे ढकेले गए हैं, RSS जितना हाशिए पे ढकेला गया, तो गडकरी से लेकर सबने कोचा नहीं होगा। राजनाथ सिंह भारतीय जनता पार्टी में है, Modi Modi कहते हैं, लेकिन इन्होंने अपने अपमान पे कोचा होगा।
तो यानी आज बयान दिया है, यानी कि जो आप ये बात कह रहे हैं कि वही सबने कोचा होगा उनको, तो क्या आज नितिन गडकरी या फिर राजनाथ सिंह या बीजेपी के तमाम नेताओं ने आज जो नहीं बोलने की हिम्मत रखते, क्या उन्होंने mohan bhagwat से कहा होगा कि भाई आप मुंह खोलिए, कुछ बोलिए?
हाँ, उन्होंने आज नहीं, कई बार कहा होगा। जब उन्होंने ये विश्वास पा लिया होगा कि mohan bhagwat Modi के कहने पे नहीं चल रहे हैं या RSS के, की तरफ हैं, ये Modi के इशारों पे या शाह के इशारों पे नहीं है, जिस दिन उनको ये कॉन्फिडेंस मिल गया था तब से कह रहे हैं कि देखिए गलत हो रहा, देखिए गलत हो रहा। लेकिन हमें ये mohan bhagwat भी नहीं समझ पा रहे थे क्या करें, RSS भी नहीं समझ पा रहा था, क्योंकि Modi की कॉर्पोरेट और IT cell ने कब्जा जमा लिया था।
मोदी की IT cell इतनी खतरनाक थी कि वो किसी भी नेता को पनपने नहीं दे रही थी। जब वो हिंदुओं के पॉलिटिकल नेता शंकराचार्य को गालियां पड़वा सकती है, तो बाकियों की क्या हैसियत है? वो तो राजनीति के मुकाबले में भी नहीं आए थे। तो इसलिए अब जाके अब सबके मुंह खुलना शुरू हुए हैं, जब देखा है कि ये सिमट गए हैं, जब देखा है इनकी हार हो रही है, जब लगा कि ये कमजोर पड़ रहे हैं, तब ये बोलने आए हैं। अगर RSS में नैतिक साहस होता तो तुरंत बोलते कि देखिए आप मनुष्य हैं, मनुष्यों जैसे भाषण दीजिए, ये अलौकिक और देवता बनने की कोशिश मत करिए। देवता राम को हम मानते हैं कि तुमको भी मान लेंगे। परमात्मा मोदी से बात करता है या RSS की विचारधारा से चलेगा? भाई परमात्मा अगर एक आदमी को मान लेगा तो बाकी क्या बचेंगे? अगर मोदी जो है अलौकिक हो जाएंगे तो mohan bhagwat तो बिल्कुल किनारे हो जाएंगे। फिर mohan bhagwat क्या है, फिर RSS क्या है?
नहीं नहीं बिल्कुल, लेकिन दीपक क्या ये एक विद्रोह जैसी स्थिति नहीं है? अलग अलग राज्यों की यूनिट में जो खलबली मची हुई है, हड़कंप सा मचा हुआ है उत्तर प्रदेश के संदर्भ में देखिए, और अगर अब mohan bhagwat जो RSS के चीफ हैं, अगर वो भी इस तरीके की बात करते हैं, तो क्या ये अब एक खुला विद्रोह है मोदी के खिलाफ? और कोई कैसे बोलेगा?
देखिए, ये डूबता हुआ जहाज है, ये खुला विद्रोह वगैरह नहीं है, डूबता हुआ जहाज है। इससे बचना चाहते हैं कि हम ना डूबे साथ। उत्तर प्रदेश के एक विधायक है, उस विधायक ने बयान दे दिया है साफ साफ, और बाद में कह रहा है कि तोड़ा फोड़ा है, वो सब तो हर आदमी कहेगा। उसने साफ साफ बयान दे दिया, दो बार का विधायक है, सत्रह का भी है, बाईस का भी है, संगठन से आया हुआ था। उसका बयान है साफ साफ कि अगर यही हालत रहा तो उत्तर प्रदेश में हम जीतने नहीं जा रहे, हम हारने जा रहे हैं। अब अगर भारतीय जनता पार्टी का विधायक खुलेआम बोल देगा कि हम अभी नहीं तीन साल बाद भी हारने जा रहे हैं, ये बता रहा है, तो आप समझ लीजिए मोराल किस लेवल पे पहुंच चुका है। तो एक डूबते हुए जहाज में जो जितना बच पाए बचा ले जाए। और मोदी साहब भी लगे, मोदी भी इस डूबते जहाज को पहचान चुके हैं, तो वो भी अपने लोगों को बचाने में लगे हुए हैं। तो इसलिए जब डूबता है जहाज तो कोई मिल के जहाज को नहीं बचाता है, उसको लगता है ये मूर्खता है। अपना अपना कुनबा, अपना अपने कागज, अपनी अपनी प्रॉपर्टी, अपने अपना अनाज बचाते हैं। तो mohan bhagwat अपना अनाज बचाएंगे, मोदी अपना बचाएंगे।
तो अब मोहन अपने आप यानी कि mohan bhagwat अपने आप को और RSS को इस समय बचाने की कोशिश कर रहे हैं, उनको बीजेपी से
वो डिटैच करने की कोशिश है, बिल्कुल वो क-, कोशिश करेंगे कि देखिए मोदी की हर चीज में हम शामिल नहीं है, मोदी जिम्मेदार है।
हम्म।
आपने वो कहानी सुनी होगी जब कहा जाता है कि एक समय में वाल्मीकि के संदर्भ में ही कहा जाता था, हालांकि वो मिथ का हिस्सा हो सकता है, कि जब वो डु-, डाकू थे, सबको लूटते थे, तो उनसे कहा गया कि जाके पूछो, हो सकता है अंगुलीमाल के साथ भी हो सकती है, मुझे याद नहीं आ रहा है। और जब वो पूछने गए अपने घर वालों से कि मैं इतना लूट लूट के लाता हूँ, तुमको खिलाता हूँ, मेरे पाप में तुम भागीदार हो, तो उनका हम क्या करें, पाप तो तुम करते हो, हम तो खा रहे थे।
हम्म।
एक एक करके सब निकल जाते हैं।
हम्म।
तो जब तक फायदा लेना होता है तो सब हैं। अब पापी तो अकेले मोदी हैं, शाह हैं, बाकी कौन बचेगा पता नहीं। सब अपना अपना अपनी अपनी, वो कहते हैं ना ये लो अपनी लकुट कमरिया, सब अपना अपना लेके भाग रहे हैं। तो RSS की फेस सेविंग करनी जरूरी है।
हम्म।
RSS की फेस, क्योंकि मोदी चले जाएंगे, RSS तो रहेगा ना, RSS के कार्यालय रहेंगे, उनको तो सेव करना पड़ेगा ना।
बिल्कुल।
मान लो कल को यही आ जाता है कि RSS अपने चंदे का हिसाब दे आज तक, RSS कोई रसीद नहीं काटता है, गैर कानूनी संगठन की तरीके से काम करता है, कौन देगा? और RSS क्यों नहीं देगा भारत के संविधान के अंदर अपने पैसे का हिसाब? ये तो कानून भी कह सकता है ना, ये सिंपल सी बात है।
हम्म।
RSS अपनी सदस्यता का रजिस्टर दे, RSS अपनी सदस्यता का रजिस्टर दे, बताइए देंगे? और ये नई सरकारें क्यों नहीं करेंगी?
नहीं तो एक चीज और, अगर अगर mohan bhagwat इस तरीके का बयान दे रहे हैं तो क्या वो एक तरीके से बचाव मुद्रा में है और वो इंडिया अलायंस को भी एक सिग्नल दे रहे हैं कि भाई अगर आपकी सरकार आएगी तो देखिए हम भी प्रधानमंत्री के खिलाफ बोल रहे हैं, इसलिए हमारा ख्याल रख लीजिएगा।
हाँ।
क्या आज ये भी कह रहे हैं mohan bhagwat?
बिल्कुल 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 बिल्कुल। देखिए वो मोदी को भी आलोचित करेंगे, अभी तो सरकार है तब इतना बोले हैं, सोचिए सरकार जाने, मान लीजिए अभी दो महीने बाद चुनाव होने वाला था, तब कि इनके बोल क्या होंगे?
हम्म।
अभी तो नए नए प्रधानमंत्री बने हैं, अभी तो ताकत में है।
नहीं तो इसका मतलब ये है हाँ, तो इसका मतलब ये है कि आने वाले दिनों में जैसे-जैसे राज्यों के चुनाव और पास आएंगे या फिर RSS को लगने लगेगा कि बीजेपी बिल्कुल ही डूब रही है, तब तो फिर पता नहीं क्या-क्या चीजें मोदी जी की बेनकाब करने लगेगा RSS.
हाँ। उनके खिलाफ धरना प्रदर्शन शुरू हो जाएंगे। 2027 में उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव हारने के बाद आप देखिएगा भारत में क्या होगा। इसीलिए कहते हैं जरूरत से ज्यादा घमंड और अति नहीं करनी चाहिए, जो मोदी ने अहंकार में अति मचा रखी थी। आप देखिएगा क्या होगा, क्योंकि आखिरकार जनता को तो राहत मिलेगी नहीं। जनता तो रेलगाड़ी के डिब्बे पलट रहे हैं तो पलट रहे हैं, लोग मर रहे हैं तो मर रहे हैं, कौन पूछने वाला है, कौन देखने वाला है देश कैसे चल रहा है? तो ऐसे में क्यों नहीं बोलेगा? और RSS का फर्ज है बोले। अगर RSS अपने आप को सांस्कृतिक संगठन कहता है और अपनी पुरानी पाप और पुरानी गलतियों से दूर होना चाहता है, तो RSS को बोलना चाहिए कि देश के अंदर जो तमाशा मचा हुआ, ये RSS है।
हम्म। नहीं तो इसका
देखिए नीलू जी, ये RSS है जिसकी आड़ में, जिसकी ओट में स्वदेशी जागरण मंच चलता था। आप पूछ लीजिए दस साल में स्वदेशी जागरण मंच कहाँ खो गया? इंडियन मुजाहिदीन की तरह खो गया। सबसे ज्यादा विदेशी पैसा, विदेशी दावतें, विदेशी पैसा को बुलाने की चीजें, एफडीआई सब हुआ, स्वदेशी जागरण मंच कहाँ खो गया? RSS जवाब नहीं देगा।
RSS का संगठन है अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, छात्रों की सबसे ज्यादा नुकसान हुए, सबसे ज्यादा फीसें बढ़ाई गई हैं, सबसे ज्यादा एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन प्राइवेटाइज किए गए हैं, निजी हाथों में दिए गए हैं। RSS क्यों नहीं बोलेगा? RSS कहता है कि उसका मजदूर संगठन भारतीय मजदूर संघ सबसे बड़ा संगठन है। भारतीय मजदूर संघ के मजदूरों की हालत क्या हो गई है, मजदूरों की कितनी छटनी हुई है, क्या हुआ है, RSS क्यों नहीं बोलेगा? तो RSS क्यों नहीं बोला अब तक? ये RSS के पाप है, अपने ही संगठन के आधार पे नहीं बोला है। तो RSS को बोलना चाहिए, और अगर अब लगता है तो अभी बोले और खुल के बोले, भाई ये संगठन बनाए किस लिए थे? सिर्फ कांग्रेस की सरकार हो, सिर्फ जो है विपक्ष की सरकार हो, तभी ये संगठन बोलेंगे छात्र हित में, मजदूर हित में, किसान हित में।
बिल्कुल।
बाकी समय में किसानों की हत्याएं होंगी, कुछ बोलेगा नहीं कोई।
बिल्कुल।
तो RSS को अगर अपने पुराने पापों से दूर होना है तो RSS को बोलना चाहिए इस निरंकुश सरकार के खिलाफ।
चलिए, आप तो आज तो फिलहाल मोदी जी की ट्रोलिंग करते हुए mohan bhagwat नजर आ रहे हैं, लेकिन अब आने वाले दिनों में और कौन-कौन सी चीजें उजागर करेंगे ये देखना होगा। आपका बहुत-बहुत शुक्रिया Deepak, thank you so much.
ऐसा ना हो कि किसी दिन mohan bhagwat कह दे कि आपको तो परमात्मा का प्रसाद प्राप्त है, एक दिन जादू से गायब होके दिखा दीजिए मोदी जी, क्योंकि मोदी के गायब भाई अलौकिक प्राणी, ये क्या कौन सी बेवकूफी की बात कर गए हैं वो।
Modi जी उस दिन मिस्टर इंडिया बन जाएंगे फिर। <chuckles>
हाँ देखते हैं, चलिए अभी तो मजा लेते हैं राजनीति।
जी, जी।
ओके।
Okay, thank you Deepak, thank you so much. Bye.